एक बर्तल लेना है जिसमें आपने सबजी बनानी है सो ग्राम के करीब उसमें सरसो का तेल डालना है तेल को अच्छी तरीके से गरम करना है और उसमें डाल देंगे तीन मीडियम साइस के टमाटर कटे हुए एक चप मच अदरक एक चप मच लहसन का पेस्ट एक शिम्ला मिर्च, बारीक कटी वी, सास से आठ हरे मिर्च और इनस अबी को अच्छे से पका लेना है ताकि ये अच्छी तरीके से गल जाए और इसी में डालेंगे मसाले, धनिया पाउडर एक चमच, हल्दी पाउडर एक चमच, लाल मिर्ज पाउडर एक चमच, जीरा पाउडर आधा चमच, नमक और साथी साथ अशोक मसाला और साथी में डाल देंगे गोबी, एक बड़ा फूल और हरी मटर पाव भर दोनों उबले हुए हैं और एक किलो उबले हुए आलू जिसे इस तरीके से काट लिया है सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और आखरी में डालेंगे हरा दनिया और इसे गर्म गर्म सर्फ करेंगे तो देखे कितने मज़े की लग रही है आप लोग ज़रू से ट्राइ करिए, बहुत असान तरीका है और बहुत ही मज़े की सबजी है